Hello 11th class students. Today we are going to start a new chapter in chemistry, chapter second, structure of atom. बच्चों, आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है स्ट्रक्चर ऑफ द एटम। इसमें हम एटम के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे कि एक एटम क्या होता है, उसके अंदर क्या होता है, है ना, atomic number, atomic mass number, isotopes, isobars, इन सभी चीज़ों के बारे में हम इस चैप्टर में स्टडी करेंगे। तो चलिए बच्चों, हम स्टार्ट करते हैं चैप्टर। तो बच्चों, सबसे पहले हम हिस्ट्री के बारे में जानते हैं कि एटम जो है उसकी डिस्कवरी कैसे हुई, कौन-कौन से साइंटिस्ट थे जिन्होंने एटम के बारे में हमें बताया, उसका डिटेल स्ट्रक्चर बताने की कोशिश की। Let's see all these things. First of all students, here the first scientist named John Dalton. John Dalton was the first scientist who discovered the atom. इसकी हम एक डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी की भी बात करेंगे। He proposed the famous atomic theory in 1807. Remember students, इन्होंने एक एटॉमिक थ्योरी दी थी, है ना। क्वेश्चन पूछा जाता है who propose the atomic theory, John Dalton in 1807, है ना, बहुत पहले एक थ्योरी उन्होंने प्रपोज की और उस थ्योरी में क्या बताया था कि atoms are fundamental unit of matter. किसी भी मैटर की, अब बात आती है कि मैटर क्या होता है, है ना, एक वर्ड यहाँ पर आया है मैटर। इस मैटर का मतलब क्या होता है? तो मैटर की डेफिनेशन की जब हम बात करें तो matter is anything that has its mass and occupies space. ऐसी कोई भी चीज़ जिसका खुद का कुछ वजन है और जो जगह घेरती है, which occupies the space, that thing is called matter. अब ये जो मैटर है, अगर उसका कुछ वेट है, मतलब वो किसी ना किसी चीज़ से बना हुआ है, वो जिस भी चीज़ से बना है, the thing by which it is made up of has very tiny particles and that tiny particles are known as atoms. वो जिन छोटे-छोटे पार्टिकल्स से मिलकर के बना है, उन छोटे-छोटे पार्टिकल्स को हम बोलते हैं एटम्स। तो atoms are fundamental unit of matter. The existence of different kinds of matter is due to different atoms constituting them. अब अलग-अलग तरह के मैटर क्यों होते हैं? फॉर एग्जाम्पल, कोई प्लास्टिक है, आयरन है, एल्यूमिनियम है, गोल्ड है, सिल्वर है, है ना, ये सारी चीज़ें तो ये अलग-अलग तरह की क्यों होती है? Because of difference in their atom. उनके जो एटम्स होते हैं उन एटम्स में डिफरेंस होता है। कंस्टिट्यूटिंग एटम मतलब जिससे मिलकर जो उसको बनाते हैं उन एटम्स में डिफरेंस होता है, जिसके कारण जो मैटर है वो अलग-अलग फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं।
चलिए तो अब हम आगे बढ़ते हैं चैप्टर में और हम ये देखते हैं कि जो साइंटिस्ट जब इसकी डिस्कवरी नहीं हुई थी, है ना, और डिस्कवरी होने के बाद में साइंटिस्ट के सामने क्या-क्या चैलेंजेस थे इसके लिए। कि एटम की डिस्कवरी तो हो गई, जॉन डाल्टन ने ये भी बता दिया कि स्मॉल पार्टिकल से मिलकर के बना है, जितना भी जो मैटर्स होते हैं वो सब they are made up of small particles. But अब हम ये देखें कि फर्दर उसकी डिस्कवरी क्या हुई, उसमें और कौन-कौन सी चीज़ें डिस्कवर की गई, है ना। तो देखो, अब major challenge before scientist at the end of the nineteen century was to reveal the structure of the atom as well as to explain its important properties. उसके स्ट्रक्चर के बारे में पता करना कि एटम के अंदर क्या-क्या है, एटम किन चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, एटम के अंदर क्या है, प्लस जिन चीज़ों से मिलकर बना है वो उसके अंदर किस तरह से अरेंज किए हुए हैं, है ना, वो किस तरह से उसके अंदर हैं, इन चीज़ों को रिवील करना अब साइंटिस्ट के लिए एक चैलेंज था, क्योंकि नाइनटीन ज़ीरो, अ, एटीन ज़ीरो सेवन में तो एटम की डिस्कवरी हुई। अब उसके बाद नाइनटीन सेंचुरी में साइंटिस्ट ने इसके बारे में सोचना शुरू किया कि इसके अंदर क्या-क्या हो सकता है। फिर देखो क्या डिस्कवरी हुई उसके बाद में हम देखते हैं। अब बात आती है the discovery of two fundamental particles, electrons and protons. इनके बारे में आपने इनका नाम सुना हुआ है अच्छे से। Electron and proton inside the atom led to the failure of the aspects of Dalton's atomic theory. अब जब इन दो चीज़ों की, अ, खोज हुई, इनकी डिस्कवरी हुई, तो जॉन डाल्टन ने उस समय क्या बताया था कि जो एटम होता है, atom can neither be created nor be destroyed. हम एटम को ना तो बना सकते हैं और ना ही उसको तोड़ सकते हैं, क्योंकि वो ऑलरेडी किसी भी मैटर का सबसे छोटा पार्टिकल होता है। ऐसा किसने बताया था? जॉन डाल्टन ने। लेकिन बाद में साइंटिस्ट ने नाइनटीन सेंचुरी में उसके अंदर दो सब एटॉमिक पार्टिकल्स को डिस्कवर किया कि एटम जो है वो भी किन्हीं चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, और दो सब एटॉमिक पार्टिकल्स डिस्कवर हुए। Sub atomic particles, that means the particles which are present inside the atom, जो एटम के अंदर भी प्रेजेंट होते हैं, मतलब जो एटम से भी छोटे हैं, क्योंकि जिनसे मिलकर के एटम बना हुआ है मतलब वो ऑलरेडी उससे छोटे होंगे, है ना। तो दो सब एटॉमिक पार्टिकल्स डिस्कवर हुए। कौन-कौन से हुए बच्चों? एक हुआ हमारा इलेक्ट्रॉन और दूसरा हुआ प्रोटॉन। तो क्या हुआ कि इसने फिर जो, अ, डाल्टन की जो एटॉमिक थ्योरी थी उसको फेल कर दिया कि नहीं, ऐसा नहीं होता है। उसके कुछ पॉइंट्स ऐसे थे जिसमें उन्होंने क्वेश्चन मार्क लगाया कि जब अगर आपने ऐसा बताया है तो फिर ये ऐसा इसके अंदर क्यों है।
For explaining the arrangement of the electrons and protons in an atom, many scientists propose various atomic models. अब क्या हुआ बच्चों की प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी तो हो गई, लेकिन अब ये प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन किसी एटम के अंदर अरेंज किस तरह से हैं, उसके अंदर किस तरह से व्यवस्थित है, ये, ये डिस्कवरी करने के लिए बहुत सारे साइंटिस्ट ने इसके लिए ट्राई किया। अब हम ये देखते हैं कि ऐसे कौन-कौन से साइंटिस्ट थे जिन्होंने इसको पता करने की कोशिश की कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन किस तरह से प्रेजेंट होते हैं एटम के अंदर, उन्होंने क्या बताया था और वो किस तरह से फेल हुए, फिर उसके बाद में कौन से साइंटिस्ट ने सही बताया अपने को, ये हम जानने की कोशिश इसमें करते हैं। तो देखो, सबसे पहले हम, अ, इंट्रोडक्शन लेते हैं एटम से। एटम और matter is anything that takes up space and has mass. ये डेफिनेशन हमने अभी देखी है कि मैटर कोई भी चीज़ जो स्पेस होता है, जो स्पेस लेता है और उसका कुछ मास होता है, उसको हम बोलते हैं matter. And all matter is made up of atoms. जितने भी मैटर्स हैं वो सभी के सभी एटम से मिलकर के बनते हैं। And atoms are the building blocks of matter, sort of how bricks are building blocks of houses. बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से ब्रिक्स, ईंट जो होती है वो घर बनाती है, छोटी-छोटी ईंट ब्रिक्स मिलकर के बड़ा घर बनाती है। इन द सेम वे बहुत छोटे-छोटे टीनी पार्टिकल्स जो एटम्स होते हैं वो एटम्स मिलकर के मैटर को बनाते हैं। आगे देखें अपन तो एक हमारे पास में यहाँ पर timeline of atomic theory कि एटम्स के बारे में अलग-अलग साइंटिस्ट ने किस समय पे क्या-क्या डिस्कवरी की, वो सारी बातें यहाँ पर है। इसको अपन देखते हैं। सबसे पहले डेमोक्रिस्टस एक साइंटिस्ट जो कि ग्रीक था, ग्रीस में उसने नियर अबाउट 400 बीसी बिफोर क्रिस्ट, बहुत पहले जब क्रिस्ट का जन्म नहीं हुआ था उसके पहले भी 400 बीसी इन्होंने बताया था एलिमेंट्स के बारे में। एरिस्टोटल ने 4 एलिमेंट्स के बारे में बताया था। फिर हमने देखा था कि 1803 टू 1807 में एक डाल्टन्स मॉडल आया था एटम का, जॉन डाल्टन, जिन्होंने हमें एटॉमिक थ्योरी दी थी, है ना, अभी हमने स्टार्टिंग में देखा था। फिर 1897 में ही, एटीन सेंचुरी में ही थॉम्सन ने एक मॉडल प्रपोज किया था एटम का, जिसको हम बोलते हैं थॉम्सन्स एटॉमिक मॉडल। इसके बारे में हम अभी डिटेल में पढ़ेंगे। फिर आता है रदरफोर्ड का मॉडल।
1911 में, और उसके जस्ट 10 साल के बाद में एक नेक्स्ट दूसरे साइंटिस्ट नेल्स बोर, जिसको बोर मॉडल भी बोलते हैं हम, तो नेल्स बोर ने फिर एक मॉडल दिया। और इसके बाद में अब तक जो भी डिस्कवरियाँ हो रही है, all the discoveries taking place till now date, they comes under the wave model of the modern model of the atomic structure. Atom का जो मॉडर्न मॉडल, मॉडल है उसके अंडर में जो भी डिस्कवरी होती है उसको हम बोलते हैं वेव मॉडल। तो बच्चों ये ब्रीफ था हमारे पास में एक टाइमलाइन के बारे में कि जो एटॉमिक डिस्कवरीज हुई है वो किस किस टाइम पर हुई है। चलिए अब हम देखते हैं जो एक एक साइंटिस्ट ने जो जो डिस्कवरी की है उनके बारे में हम देखते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले हमारे पास में जो साइंटिस्ट आते हैं जिसके बारे में हमने बात की थी वो है जॉन डाल्टन। जॉन डाल्टन जिन्होंने सबसे पहले हमें atomic structure के बारे में बताया था 1807 में। तो देखो, जॉन डाल्टन ने एक एटॉमिक थ्योरी प्रपोज की थी। उस एटॉमिक थ्योरी के मेन पोस्टुलेट्स, मेन पॉइंट्स क्या थे वो भी हम देखेंगे। All matter is made up of atoms. सबसे पहले जो एटॉमिक थ्योरी थी उस एटॉमिक थ्योरी का मेन पोस्टुलेट था all matter is made up of atom. मतलब क्या था कि जितने भी मैटर्स हैं वो सभी किससे बने हुए हैं, एटम से मिलकर के बने हैं। सेकंड उन्होंने क्या बताया था कि atom of an element are identical. एक एलिमेंट के जितने भी एटम्स होते हैं वो सब एक जैसे होते हैं, आइडेंटिकल होते हैं। इसका क्या मतलब हुआ कि जो एटम है, जैसे अपन मान लेते हैं कि आयरन, आयरन में जितने भी एटम्स हैं, अगर वो आयरन के एटम हैं मतलब वो सिमिलर होंगे, चाहे हम कोई भी आयरन ले लें, दुनिया में कहीं से भी आयरन ले लें हम, उसके जो एटम्स होंगे वो बिल्कुल सिमिलर होंगे एक दूसरे के, बट वो दूसरे एलिमेंट से डिफरेंट होंगे। मतलब atom of different elements are different. अगर हम गोल्ड और सिल्वर के एटम की बात करें तो दोनों के एटम जो होंगे वो एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट होंगे, लेकिन सिल्वर सिल्वर के एटम एक जैसे होंगे सारे, गोल्ड गोल्ड के एटम सारे के सारे एक जैसे होंगे, लेकिन एक दूसरे से सभी पूरी तरह से अलग होंगे। ठीक है, तो सेकंड पॉइंट क्या हुआ, atom of all atom of an element are similar. तीसरा पॉइंट जो उन्होंने बताया था कि each element has different atom, atoms can engage in a chemical reaction. कोई भी मैटर में जब भी केमिकल रिएक्शन होती है तो एटम वो सबसे छोटा पार्टिकल होता है जो किसी भी रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है, है ना। जनरली जब मैटर्स आपस में मिलते हैं तो रिएक्शन होती है, बट वो होती है एटॉमिक लेवल पर, एटम्स में ही चेंजेस आते हैं, है ना। क्योंकि केमिकल रिएक्शन में क्या होता है, always new substances are form, bonds break down and new bonds are formed. तो इस कंडीशन में जब नए बॉन्ड्स बनते हैं तो क्या होता है, वो एटम्स के बीच में बॉन्ड जो बनते हैं वो एटम्स के बॉन्ड टूटते हैं और फिर दूसरे किसी एटम के साथ में बॉन्ड बनता है। तो ये होता है कि atoms can engage in a chemical reaction. Next है हमारा atoms can neither be created nor be destroyed. जो जॉन डाल्टन ने एक बात बताई एटॉमिक थ्योरी में कि ना, हम ना तो एटम को बना सकते हैं और ना ही उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ना ही उसको नष्ट कर सकते हैं। Atom can neither be create, we cannot make new atoms and we cannot create the pre-existing atoms, but we can change them from one form to another form. उसको हम क्या कर सकते हैं, सिर्फ एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चेंज कर सकते हैं। बट ये काफ़ी बाद में डिस्कवर हुआ कि एटम्स को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चेंज किया जा सकता है, ये बाद में डिस्कवर हुआ और वो भी सिर्फ आइसोटोपिक फॉर्म में, है ना। आइसोटोप्स के बारे में हम आगे देखेंगे कि आइसोटोप्स क्या होते हैं। तो ये रिमेंबर बच्चों, ये हम जो देख रहे हैं पोस्टुलेट्स, ये है डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी के। इसके बाद में बहुत सारे ऐसे पोस्ट-, इसके पोस्टुलेट्स ऐसे भी हुए हैं जो साइंस के अकॉर्डिंग चेंज हो गए हैं, क्योंकि उस समय साइंस इतना डेवलप नहीं था, है ना। तो जो भी उस समय जो प्रोबेबिलिटी दिखी थी साइंटिस्ट को, जो मिली थी जॉन डाल्टन को, वो उन्होंने थ्योरी के फॉर्म में रखी थी। बट बाद में अभी हम देखेंगे कि इनके कुछ पोस्टुलेट्स ऐसे थे जो बाद में फेल हो गए, क्योंकि जब, अ, मॉडर्न डिस्कवरी हुई एटॉमिक स्ट्रक्चर की तो उसमें वो सारी चीज़ें अपने को नहीं मिली, है ना। और एक लास्ट पोस्टुलेट जो जॉन डाल्टन ने बताया था हमें, वो ये था कि एटम्स आर इनडिविजिबल. एटम जो है वो क्या है, इनडिविजिबल है, मतलब हम एटम को तोड़ नहीं सकते। लेकिन बाद में साइंटिस्ट ने देखा कि इलेक्ट्रॉन के अंदर, एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स भी होते हैं, मतलब उन्होंने उसको तोड़ करके भी देखा, है ना। ये बात अलग है कि जो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है उनका इंडिविजुअल एग्जिस्टेंस नहीं मिला, बट ये तो हुआ कि वो किस चीज़ से मिलकर के बना हुआ है ये हमें पता चला। वो आगे अपन देखेंगे उसकी डिस्कवरी के बारे में। अब हम देखते हैं दूसरा एक मॉडल जिसका नाम है थॉमसन्स प्लम पुडिंग मॉडल।
तो देखो बच्चों, सबसे पहले 1897 में एक साइंटिस्ट हुए जिसका नाम था थॉमसन। थॉमसन ने एक मॉडल दिया हमें एटम का, जिसका नाम था थॉमसन्स प्लम पुडिंग मॉडल, जो कि थॉमसन ने दिया था। मॉडल का नाम था प्लम पुडिंग मॉडल और थॉमसन ने दिया था, इसलिए उसको कहा गया थॉमसन्स प्लम पुडिंग मॉडल। इसमें थॉमसन ने सबसे पहले, थॉमसन ही वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने सबसे पहले ये बताया कि electrons are made up of even smaller particles, ये और भी छोटे-छोटे पार्टिकल्स से मिलकर के बना हुआ होता है। देखो, English scientist J J Thomson provided the first hint. ये जे जे थॉमसन का फोटो है हमारे पास। इन्होंने हमें बताया कि कुछ सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं छोटे-छोटे, और उनका जो मॉडल था इसको हम देखते हैं यहाँ पर डिटेल में कि किस तरह का मॉडल उन्होंने सबसे पहले प्रपोज किया था। तो थॉमसन के मॉडल में बच्चों सबसे पहले उन्होंने ये बताया कि जो, अ, इलेक्ट्रॉन, अ, जो एटम होता है वो एटम एक स्फेरिकल बॉल जैसा होता है, बहुत ज़्यादा माइन्यूट छोटा लेकिन स्फेयर जिस तरह से बॉल होती है उसी तरह का होता है। दूसरी चीज़ कि इसके अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट होते हैं। पॉजिटिव चार्ज सेंटर में प्रेजेंट होते हैं और नेगेटिव चार्ज उस पॉजिटिव चार्ज के अकॉर्डिंग, अ, अराउंड स्केटर्ड रहते हैं here and there in a random manner. जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो रैंडमली डिस्ट्रीब्यूटेड रहते हैं, उनका कोई भी फिक्स पैटर्न नहीं होता है। ये हमें बताया थॉमसन ने। देखो, he propose model of the atom that is sometimes called the plum pudding model. अब बात आती है कि प्लम पुडिंग का मतलब क्या होता है। तो एक्चुअली जो पुडिंग होती है एक डिश है जो वेस्टर्न कंट्रीज में बनाई जाती है, जिसमें रेजिन सीड्स डाले जाते हैं जो कि पूरी तरह से उसके अंदर स्कैटर्ड होते हैं, कहीं पर भी उनका कोई भी एक फिक्स मैनर, अ, वो फिक्स अरेंजमेंट नहीं होता है। तो सेम उसी तरह से, या फिर दूसरा अपन कंपेयर कर लें इसको हमारे वाटरमेलन से, कि वाटरमेलन में जो बीज होते हैं अंदर, है ना, तो वो इधर उधर उनका कोई एक ऐसा फिक्स पैटर्न नहीं होता है कि जिसमें वो प्रेजेंट होते हैं कि बिल्कुल लाइनिंग पे प्रेजेंट है, है ना, पूरे उसमें throughout the bulk the seeds are present inside the watermelons. In the same way the electrons are scattered inside the atom around the nucleus, nucleus where there is presence of positive charges there. So atoms were made from a positive charge sphere with negatively charged electrons embedded in it like raisins in pudding. जिस तरह से पुडिंग में जो रेजिन के सीड्स होते हैं, इन रेजिन सीड्स के जैसे, जिस तरह से रेजिन सीड्स उसमें स्कैटर्ड होते हैं इधर उधर सब जगह, सेम वे में जो एटम है वो पॉजिटिव चार्ज से बना होता है और नेगेटिव चार्ज उसके आसपास प्रेजेंट होते हैं और उन नेगेटिव चार्ज का नाम है electrons. The negative and positive charge are equal in magnitude. अब अगली बात जो इम्पोर्टेंट बात उन्होंने बताई थॉम्सन ने, वो ये बताई कि जो इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स जो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज होते हैं ये किसी भी एटम में बराबर मैग्नीट्यूड के होते हैं, मतलब इनकी वैल्यू बराबर होती है। That is the reason why atom is electrically neutral. Atom जो है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल क्यों होता है? क्योंकि उसमें जितने प्रोटॉन होते हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन भी प्रेजेंट होते हैं, तो ये उसको इलेक्ट्रिकली स्टेबल बनाते हैं। अब Thomson's experiment to discover the electrons, electron को डिस्कवर करने के लिए सर जे जे थॉम्सन ने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसका नाम है Thomson's experiment to discover the electron. देखो यहाँ पर थॉम्सन्स के इलेक्ट्रॉनिक डिस्कवरी का मॉडल कुछ इस तरह का है। ये उनका, जिसको बोलते हैं हम रे ट्यूब एक्सपेरिमेंट भी बोलते हैं इसको, कैथोड रे ट्यूब एक्सपेरिमेंट। इस तरह का सेटअप उन्होंने बनाया था पूरा। इस सेटअप में क्या करा उन्होंने, देखो एक ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये पूरा, ये है ग्लास ट्यूब। ये ग्लास ट्यूब कनेक्ट होती है एक वैक्यूम पंप से, जिसके थ्रू हम इसके अंदर वैक्यूम क्रिएट करते हैं। दूसरी बात, तीसरा इसकी जो प्रॉपर्टी है वो है कि जो वोल्टेज सोर्स है it is of very high voltage, ये बहुत ज़्यादा हाई वोल्टेज का होता है, जिसके कारण क्या होता है कि इसमें पोटेंशियल जनरेट होता है, बहुत ज़्यादा हाई डिफरेंस का पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होता है। ठीक है बच्चों।